सबाद 10 बजे आज ये कोट कमिशन ने अपनी कारवाई को कंक्रूड कर दिया है आज ये कोट कमिशन की कारवाई वारानसी के जो आदी विश्वेशर ओल्ड टेंपल कॉम्पलेक्स के बारे में जो न्याले के आदेश की जा रही थी वो समाप्त हो गई है और अब आज के 17 बजे के बाद इस कोट कमिशन की कारवाई में कल जब तक आदालत में जवाब नहीं लग जाता है तब तक कोई कारवाई नहीं होनी है अदालत का अगला अदेश क्या आएगा वो 17 मही को पता लगेगा सभी पक्षकार बड़े ही संतुष्ट होकर वापिस गए हैं सभी पक्षकारों का इसमें पूरा योगदान रहा है और कोट के आदेश जो भी थे उसका सभी पक्षकारों ने बराबर पालन किया जिसको भी जहां पर कोई भी इंस्ट्रक्शन दिये गए थे कोट कमिशन के सभी तीनों ही सदस्यों ने यह कोट कमिशन की कारवाई सवादस बजे समाप्त कर दी हैं कि क्योंकि काशिविशनात मंदिर के दर्शन भी चालू है और सदालूं को एक भी मिनिट दर्शन करने से रोका नहीं गया केवल गेट नंबर चार जहां पे कोट कमिशन और बाकी इसर में समानेत जो भी उत्गोष होते हैं उसके अलावा अनीजुवल किसी भी टाइप कोई विनारा कहीं भी नहीं लगा कोट कमिशन को अंदर क्या दिखा इसकी भी कोई जानकारी किसी भी प्रक्षकेदारा बाहर नहीं दी गई है तो किसी भी उन्मात के आधार पर नार के लिए कोट कमिशनर के द्वारा सभी पक्षकारों को निर्देश दिये गए थे कि रिपोर्ट कोट में 17 माई को पेश होगी और तब तक कोई ये डिस्क्लोज ना करे के अंदर क्या मिला है लेकिन किसी ने अपनी निजी इच्छा से कुछ बताने की कोशिश की है तो कोई भ अगर किसी भी वक्ष ने आपको बात बताई है तो ये उनकी निजी विचार है इससे कोट कमिशन की कारवाई का को लेगा है ये कल की सुचना है कल किसी एक टीम मेंबर को बाहर करने की जानकारी हुई थी और करी 15-20 मिनेट उनको बाहर रखा गया था उसके बाद कोट किसी को बाहर थी इसलिए कल 15-20 मिनेट के लिए उनको डिबार किया गया था दुबारा से उनको कोट कमिशन में शामिल किया गया आज सारे पक्षकार शामिल थे आज किसी को डिबार नहीं किया गया पहले दूदेन की कारवाई एक आदर्ष वातावरण में संपादित जिसमें माननी न्याले का जो आदेश है उसकी जो कंप्लाइंस है वो पूरी हो पाई है आज तीसरे दिन की कारवाई प्रारंभ हो चुकी है और जैसा मुझे अंदर से इंपुट मिला है कि ये कारवाई बहुत ही कुशलता पूर्वक संपादित हो रही है हमारा उदेश य मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो पूरा शहर है उसकी जोने बाठा हुआ है क्रतिक सेक्टर पर एक एक राजपत्रिस अधिकारी की दूशी लगाई है और जोन की जिम्मेदारी हमने पुलीस अधिक्शक्सतर के अधिकारी को दी है जो दो हमारे अधिशनल सीपी जो की रेंग के अधिकारी हैं उनको समस्त पुलीस प्रभंद का काशी जोन के लिए एडिशनल सीपी लॉन ओर को और वरणा जोन के लिए एडिशनल सीपी मुख्याले को विक्तिकत रूप से जिम्मेदार बनाते हुए सभी अधिकारियों को क्लियर कट इंस्ट्रक्शन्स दिये गए हैं कि हमें हर तरह की परिस्तिती के लिए त्यार रहना है और मैं इस अपर्चिनिटी को मिस नहीं करना चाहूंगा कि जो हमारी काशी की जनता है उन्होंने भी इस पूरे कोट कमिशन की कारवाई में हमें बहुत सहो किया है मीडिय मेडिया के साथियों को भी मैं धेनवाद देना चाहूंगा कि उन लोगों ने भी बहुत ही पेशेंटली अब्जेक्टिव रिपोर्टिंग करी है इस कठिन सिच्वेशन में भीशन गर्मी में तो हमारे समस्त मेडिया कर्मी जो बाहर से भी आये हैं उनका काशी में इंप्लिमेंट है या जो उनका नेने हैं उस नेने को हम लोग को इंप्लिमेंट कराना है इस सुरक्षा को पूरी तरह से निभा जाना हो कि देखे मैं I would not like to jump the gun अभी ये कारवाई चूकि चल रही है कारवाई जब समाप्त हो जाएगी ऑफिशली जब समाप्त हो जाएगी मेरा उस वक्त इस पर टिपनी किया जाना ज्यादा समिचीन होगा